नमस्कार दोस्तों, देखिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, वो एसीएफ और Rajasthan SI को लेके निकल के आ रही है। काफ़ी टाइम से एसीएफ को लेके तो कम से कम नौ दस महीने हो गए हैं रिजल्ट का वेट करते हुए, और इसके अलावा एसआई का जो मुद्दा भी चल रहा है इसको मतलब भर्ती रद्द करने को लेके, लेकिन एसआई का जो रिजल्ट है वो भी आने वाला है और एसीएफ का रिजल्ट है वो भी आने वाला है। हालांकि कल एसआई की सुनवाई भी हुई थी, वो सुनवाई में क्या निकल के आया, जजमेंट है वो क्या आया, वो अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि जो हाई कोर्ट की उस पर कुछ अपलोड नहीं है, तो मैं आपको नहीं बता सकता कि भी क्या निकल के आया, ठीक है, तो वो कोई जानकारी नहीं मिली उसकी। तो देखिए जो रिजल्ट आपका आने वाला है Rajasthan SI का और जो एसीएफ का, वो कब आएगा और कहाँ से ये जानकारी मिली, मेन चीज़ ये है कि कहाँ से जानकारी मिली है, कितनी ऑथेंटिक ये जानकारी है। तो यहाँ पे देख सकते हो इन्होंने बताया है कि एसीएफ और रेंजर ग्रेड फर्स्ट व एसआई भर्ती परीक्षा के परिणाम इसी सप्ताह में जारी कर दिए जाएंगे, इसी सप्ताह में जारी कर दिए जाएंगे। तो ये खबर किसने दी है, मेन चीज़ ये है किसने दी है भाई ये खबर, तो ये खबर दी है, देखिए यहाँ पे देखिए आप, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की गई एसीएफ और रेंजर ग्रेड फर्स्ट प्रतियोगी परीक्षा 2018 तथा एसआई भर्ती परीक्षा 2021 के परिणाम इसी सप्ताह में जारी किए जाएंगे। यह जानकारी आयोग के सदस्य डॉक्टर शिव सिंह राठौड़ ने पावर प्रेजेंटेशन के दौरान सीएम अशोक गहलोत को दी थी। तो ये जानकारी है, ये मतलब आयोग के ही एक सदस्य हैं डॉक्टर शिव सिंह राठौड़ जो आरपीएससी के, ठीक है, उन्होंने ये जानकारी दी है कि भी इसी सप्ताह को रिजल्ट है वो रिलीज़ कर दिए जाएंगे, ठीक है। इससे पहले भी भास्कर में एक खबर आई थी, ठीक है, वो आई थी कि भी तीस जो नवंबर है उससे पहले पहले रिजल्ट आ जाएंगे, लेकिन वो तो नहीं आ पाई। तो अब इस सप्ताह में आने की उम्मीद बताई जा रही है कि भाई इस सप्ताह में जारी कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपके रिजल्ट को जो वेट करते हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, हो सकता है आपका इसी सप्ताह में इंतज़ार है वो ख़त्म हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई अपडेट आगे की आपसे मिस ना हो।